Hello friends, programming skill develop करने की सीरीज़ में आज हम देख रहे हैं Star Pattern का एटीन्थ पैटर्न, और इससे पहले हम 17 पैटर्न्स ऑलरेडी देख चुके हैं। तो I hope आप लोगों ने उन वीडियोस को देखा होगा और आपने समझा होगा कि मैं एक सिंगल पैटर्न, एक सिंगल थीम पर ये सारे पैटर्न्स बना रहा हूँ, यानी एक सिंगल लॉजिक है, एक बेसिक स्केलेटन है। और यदि आपको इस चीज़ के बारे में जानकारी नहीं है तो मेरी रिकमेंडेशन है कि आप Star Pattern वन वाला वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें मैंने बताया कि बेसिक स्केलेटन कैसे बनाया जाता है। तो ये जो शेप आपको अभी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, आज का टारगेट है हमारा ये शेप ड्रॉ करना। तो इसके लिए जैसा कि हम चार स्टेप में काम करते हैं, पहली स्टेप हम लोग करेंगे। पहली स्टेप ये है कि हम जो भी डायग्राम हमको बनाना है वो डायग्राम हम ड्रॉ करें। हमारी सोच ऐसी है कि देखिए, इस प्रोग्राम को बनाने के लॉजिक तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हम उस लॉजिक के बारे में बात कर रहे हैं जो जनरलाइज्ड है, जो किसी भी तरह का शेप, किसी भी तरह का पैटर्न आ जाए, लेकिन हमें एक बेसिक कोड है, हर बार वही लिखना है और उसमें मामूली सा फेर बदल करके डिज़ायर्ड शेप ऑब्टेन करना है। तो यहाँ पर हम लोग इस वाले शेप को प्रिंट करना चाहते हैं। तो स्टेप नंबर वन यही है कि सबसे पहले हम ड्रॉ कर लें कॉपी पे। तो ये मैंने शेप ड्रॉ कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर आपको लाइन नंबर्स लिखना है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो जैसे कि जो शेप हमको बनाना है उसमें फाइव लाइंस हैं और यहाँ से पता चल रहा है कि इसमें कितने कॉलम्स हैं। आप देख सकते हैं मैं कॉलम नंबर लिख रहा हूँ सिक्स सेवन एट एंड नाइन। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ फाइव लाइंस हैं, यानी फाइव रोज हैं और नाइन कॉलम। तो इसके लिए अब हम बनाते हैं प्रोग्राम। तो कोडिंग किस तरीके से की जाएगी, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे मेन फंक्शन। मेन फंक्शन के अंदर हमने दो वेरिएबल्स बनाए, आई और जे, और फिर हम लगा रहे हैं एक लूप जो आई की वैल्यू वन से स्टार्ट होगा। जितने रोज हैं, अब हमारे इस शेप में कितनी रोज प्रिंट होनी है, तो फाइव रोज प्रिंट होनी है, तो हम आई वाला लूप चलाएंगे फाइव टाइम्स। और उसके बाद मैंने करली ब्रैकेट लगाया, ये लूप की बॉडी है। इस लूप की बॉडी के अंदर एक और लूप लिख रहा हूँ जो कॉलम्स के लिए है। जे की वैल्यू वन से लेकर स्टार्ट कर रहा हूँ, J less than equal to, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि आ, कुल मिला के नाइन कॉलम्स हैं, इसलिए मैं इस लूप को नाइन टाइम्स चला रहा हूँ, जे प्लस प्लस, राइट। अब मुझे इसके अंदर लिखना है इफ कोई कंडीशन है, अगर ये ट्रू रहती है तो मैं प्रिंट करा दूंगा स्टार, और अगर ये फॉल्स रहती है तो मैं प्रिंट करा देता हूँ स्पेस। अच्छा, हर बार ये जब कॉलम वाला लूप जब एंड होगा तो मुझे प्रिंट कराना है बैकस्लैश एन, जिससे कि लाइन चेंज हो सके और स्टार्स आगे की लाइन से प्रिंट हो। तो आप देख सकते हैं ये हमारा बेसिक स्केलेटन है। इतना कोड तो हमें मिनिमम लिखना ही होता है हर बार। अब हमको ये सोचना है कि इफ़ के पैरेंथेसिस में यहाँ कंडीशन ऐसी क्या लिखें जो तभी ट्रू हो जब स्टार प्रिंट कराना है। तो इसी के लिए हम ये चार स्टेप करते हैं। पहली स्टेप हम कर चुके हैं, अब दूसरी स्टेप में करने जा रहा हूँ। दूसरी स्टेप में क्या होगा कि हम आई और जे की सिर्फ वही वैल्यूज़ लिखने वाले हैं जिस पर कि स्टार प्रिंट होना है, बाकी की वैल्यूज़ को हम इग्नोर करेंगे। देखिए आई की वैल्यू जब वन है तो जे की value one two three four five six seven eight nine हो सकती है। और जब आई की वैल्यू टू है तो जे की वैल्यू टू पे स्टार चाहिए। देखिए आप आई की वैल्यू जब टू है तो जे की वैल्यू टू होने पर आपको स्टार चाहिए, है ना, इसलिए मैंने टू लिखा, थ्री लिखा, और कब कब आपको स्टार चाहिए आप वो लिखते जाइए। तो जे की वैल्यू एट तक, और जब आई की वैल्यू थ्री है तो जे की वैल्यू three four five six seven, और जब आई की वैल्यू फोर है तो जे की वैल्यू फोर फाइव सिक्स, और जब आई की वैल्यू फाइव है तो जे की वैल्यू भी फाइव। तो ये हमें चाहिए। अब step number three, step number three में क्या करेंगे? स्टेप नंबर थ्री में आई और जे की वैल्यू को हम दोबारा लिखेंगे, ठीक है। ये आई और जे की वैल्यूज़ को मैं एक बार फिर लिख रहा हूँ, लेकिन इस बार थोड़ा स्मार्ट तरीके से लिखेंगे। ये मैंने आई लिखा, ये जे लिखा, और फिर से इनकी वैल्यूज़ लिखने वाला हूँ, लेकिन थोड़ा स्मार्ट तरीके से। जब आई की वैल्यू लेट से थ्री है, सिर्फ थ्री को देखिए, तो जे की वैल्यूज़ क्या होनी चाहिए? Three four five six seven. अब इसी को मैं देखो कैसे लिख रहा हूँ। जे की वैल्यू क्या होनी चाहिए जब आई की वैल्यू कितनी है? थ्री, तो जे की वैल्यू होनी चाहिए थ्री या उससे बड़ी, गॉट इट। एंड जे की वैल्यू होनी चाहिए less than equal to seven, got it. इसी तरीके से आई की वैल्यू जब टू है तो जे की वैल्यू होनी चाहिए greater than equal to two and J की value less than equal to eight. I की वैल्यू जब वन है तो J greater than equal to, ये एक जैसा होना ज़रूरी है तभी हम जनरलाइज कर पाएंगे, तो देखने में बिल्कुल एक जैसा लगना चाहिए। J less than equal to nine. Similarly I की वैल्यू जब फोर है तो जे की वैल्यू होनी चाहिए greater than equal to four and J की value less than equal to six.
And last one, j greater than equal to five and j less than equal to five. अब देखिए j equals to five भी तो लिख सकते थे, नहीं, इसलिए नहीं लिखना है क्योंकि हमें इसको जनरलाइज करना है, तो ये एक जैसा दिखेंगे सारे तभी जनरलाइज कर पाएंगे। अब मैं जनरलाइज करने वाली स्टेप लिख रहा हूँ, ये फोर्थ और लास्ट स्टेप है, यानी इस ये जो पांच स्टेप में मैंने j की वैल्यूज़ लिखी हैं और रिलेशनल ऑपरेटर की मदद से एंड लगाकर, इसी चीज़ को एक ही बार लिखना है जो आई की हर एक वैल्यू के साथ सूट कर जाए। जैसे j greater than equal to, यहाँ मुझे कुछ लिखना पड़ेगा, and j less than equal to, और यहाँ कुछ लिखना पड़ेगा। अब यहाँ ऐसा क्या लिखना है जिससे कि सही हो जाए, राइट। तो मैं कहता हूँ आई की वैल्यू वन है तो वन होना चाहिए, टू है तो टू होना चाहिए, थ्री है तो थ्री होना चाहिए, तो आई लिख दो यहाँ। तो जब I one होगा तो ये वन हो जाएगा, टू है तो टू हो जाएगा, और यहाँ यहाँ तो नाइन एट सेवन मतलब कम होता जा रहा है, तो टेन माइनस आई कर दो। टेन माइनस आई करेंगे तो आई की वैल्यू वन होगी तो ये नाइन हो जाएगा, टू होगी आई की वैल्यू तो ये एट हो जाएगा। बस यही तो आपको चाहिए, हो गया। यही चीज़ अब आपको कहाँ लिखनी है, आपको लिखनी है यहाँ पर, यानी j greater than equal to i and j less than equal to ten minus i। ठीक है, अब मैं इस प्रोग्राम को रन करके और बता देता हूँ आपको। ये देखिए, जो आउटपुट हम चाह रहे थे एग्जैक्टली वही आउटपुट हमको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो I hope आपको ये प्रोग्राम समझ में आया होगा, आपको ये चार स्टेप्स जो मैंने करी हैं ये समझ में आई होगी। अब यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे Like करें, यदि आपको लगता है कि इस तरह के और वीडियोस देखने में आप इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करिए। पर मेरे यूट्यूब पे और भी बहुत सारे चैनल्स हैं और समय समय पे हो सकता है कि नए और चैनल्स भी स्टार्ट करूं, नया कंटेंट भी उसमें स्टार्ट करूं। तो मेरी सलाह ये है कि आप मेरी वेबसाइट को ज़रूर visit करें, W W W dot mysirg dot com. ये यू आर एल स्क्रीन पे भी लिखा हुआ है। आप इस वेबसाइट पे ज़रूर आएँ। यहाँ पे आपको अभी C, C plus plus, Java, P H P, MySQL, data structure, D B M S, इन सब के वीडियो लेक्चर्स के थ्रू पूरे पूरे कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे, जैसा कि ये वीडियो आप देख रहे हैं। कैंपस प्रिपरेशन से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस मिलेंगे। और इन टोटलिटी आप देखें तो वहाँ डेली क्योंकि नया वीडियो अपलोड होता है तो काफ़ी सारे वीडियोस ऑलरेडी रखे हुए हैं और रोज़ एक नया वीडियो आ जाता है, तो आपके पास कंटेंट हमेशा बढ़ता रहता है। जब भी आप इस साइट को विजिट करेंगे आपको हमेशा कुछ नया कंटेंट देखने को मिलता है। सबसे बड़ी बात यह कि सारा का सारा कंटेंट Hindi में है, तो कई सारे लोग हैं, मैं ख़ास तौर पे उन ऑडियंस के लिए ये सारे वीडियोस बना रहा हूँ जो शायद इंग्लिश में कॉन्सेप्ट्स को उतनी अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं या फिर वो Hindi में ज़्यादा कंफर्टेबल है, हम ऐसा बोलें, तो ये सारे वीडियोस उन तक मैं पहुंचाना चाहता हूँ।
फ्री में पहुंचा रहा हूँ, ये सारे के सारे वीडियोस फ्री हैं। तो मेरा बेसिकली मकसद ये है कि सभी लोग इन चीज़ों को सीख पाएँ और मेन स्ट्रीम में आए। कई लोगों का कॉन्फिडेंस इसलिए नहीं बढ़ पाता है क्योंकि उन्हें प्रोग्रामिंग बनती नहीं है, और बनती इसलिए नहीं है क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आता है, कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता है। मे बी इंग्लिश की वजह से, मे बी वो अच्छी कोचिंग में नहीं जा पा रहे हैं, मे बी वो जिस सिटी में रहते हैं वहाँ ये फैसिलिटीज़ नहीं है वगैरह। फाइनेंशियल कंडीशन भी एक रीज़न हो सकता है। तो ये वीडियोस उन सब के लिए सोल्यूशन है। तो प्लीज़ इसको स्प्रेड करिए, आप अपने फेसबुक वॉल पे इसको Share करिए। जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचेगा वीडियो, मेरा मकसद पूरा होगा। देखिए, मैं इसका कोई चार्ज आपसे नहीं ले रहा हूँ, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको आप प्लीज़ Share ज़रूर करिएगा। Thank you.